प्यारे साथियों नमस्कार। बिहार विद्यालय परीक्षा समिति द्वारा कक्षा नौवीं का फाइनल एग्जाम यानी कि मार्च महीने में होने वाली फाइनल एग्जाम का टाइम टेबल जारी कर दिया गया है और इसका क्वेश्चन पेपर कहां से मिलेगा, कैसे आप अपने परीक्षा में बेहतर कर सकते हैं। साथ ही साथ साथियों अब आप लोग 2025 में बोर्ड परीक्षा देने वाले हैं। साथियों ये सब कुछ बताने वाले हैं बिहार बोर्ड द्वारा। ये बहुत अच्छी बात है कि आपके प्रत्येक महीने में मासिक जांच परीक्षा के बाद अब आपकी फाइनल जो है परीक्षा होने जा रही है, वो आपका Objective Subjective सब कुछ होने वाली है। इसका क्वेश्चन पेपर कैसे मिलेगा, मासिक जांच परीक्षा में सिर्फ 50 अंक का ही परीक्षा हुआ करता था जो कि डेढ़ घंटे होता था, तो क्या ऐसा ना हो कि फाइनल एग्जाम में भी डेढ़ घंटे का पेपर हो। तो भाई साहब ये सब कुछ बताने वाले, एक बार लाइक करके भाई साहब जल्दी से शेयर कर दो, जल्दी से अपने दोस्तों साथियों में शेयर करिए। चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कब करोगे, जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करो क्योंकि बिहार की सबसे बड़ी टीम के साथ मैं आ रहा हूं आप सभी के बीच साथियों एक बार फिर से। तो आइए जानते हैं कि किस दिन किस विषय की परीक्षा होने वाली है और इसका ओरिजिनल क्वेश्चन पेपर कहां पे मिलने वाली है, कब से मिलने वाली है। साथियों सब कुछ ध्यान से देखिए। ये बिहार बोर्ड द्वारा यहां पे बताया जा रहा है कि माह मार्च 2024 के जो नौवीं की वार्षिक परीक्षा है उनका कार्यक्रम जो है वह निम्न प्रकार से है कि किस दिन किस विषय की परीक्षा होगी और इसके बाद से आप लोग पूरी तरीके से तैयार हो जाइएगा 2025 के बोर्ड एग्जाम के लिए। साथियों बोर्ड एग्जाम है तो टॉपर आप ही बनने वाले हो क्योंकि बिहार के सबसे बड़ी टीम के साथ एक बार फिर से आपकी क्लास की शुरुआत करने हम जा रहे हैं। उसके पहले आपके नाइन्थ के एग्जाम है वो हम कंप्लीट आपके लिए करवा दें बेहतर से बेहतर तरीके से। तो साथियों मैं बता दूं कि यह परीक्षा जो है आपकी 16 मार्च से शुरू होगी और 16 मार्च के दिन आपकी पेपर जो होगी वो दो पेपर होगी। एक आपकी पेपर होगी मातृभाषा यानी कि हिंदी की परीक्षा होगी और द्वितीय पाली में आपकी सामाजिक विज्ञान की परीक्षा होगी। साथियों ध्यान दीजिएगा, ये जो आपकी परीक्षा होगी दोनों पाली में होगी और जिन बच्चों को ऐसा लगता था या लगता है कि ये भी डेढ़ घंटे की पेपर होगी तो ऐसी बात नहीं है, ये 50 अंक की परीक्षा होगी ये भी बात नहीं है भाई साहब, ये पूरे तीन घंटे की पेपर होगी। जैसा आपके बोर्ड एग्जाम में पेपर होगा जैसे होता है वैसा ही होगा और ये पूरे 100 अंक का पेपर होगा और इसमें भी पूरे Objective आएंगे साथियों, और जितने भी Subjective आएंगे उसमें से आपको जो आधे प्रश्न बनाया जाता है उसी प्रकार से आपके क्वेश्चन सब कुछ जो है देखने को मिलेंगे। जैसे आएगा क्वेश्चन पेपर में बता देता हूं कब से मिलेगा, आप लोग कराइएगा। साथियों ये पेपर जो होगी वो 16 तारीख को हिंदी की जो शुरुआत की जाएगी वो साढ़े नौ बजे से होगी जो कि बारह बजकर के पैंतालीस मिनट पर समाप्त कर लिया जाएगा। फिर पुनः यह परीक्षा जो होगी वो द्वितीय पाली में स्टार्ट होगी सामाजिक विज्ञान की जो कि दो बजे से चलेगा और दो बजे से लेकर के यह पेपर चार बजकर पैंतालीस मिनट में ही समाप्त कर लिया जाएगा क्योंकि यह अस्सी नंबर का ही पेपर होता है इसलिए। नहीं तो ये 100 नंबर का अगर पेपर होता तो यह आपको पांच बजकर पांच बजकर पंद्रह मिनट पर समाप्त किया जाता है क्योंकि इसमें 20 अंक का जो होती है वो प्रैक्टिकल का एग्जाम होता है जो आप सभी हम सभी जानते हैं और दसवीं में भी ऐसा ही होता है। साथ ही ध्यान से समझिएगा, एकदम हूबहू आपके पैटर्न रहेगा आपके फाइनल एग्जाम की तरह, आपके बोर्ड 2025 के एग्जाम की तरह ये पैटर्न रहने वाली है। सब कुछ क्वेश्चन कहां पेपर मिलेगा भाई साहब ध्यान से सब्र बनाए रखो, बने रहो, पूरी वीडियो को ध्यान से देखिए आपकी। उसके बाद से आपकी जो होगी सत्रह तारीख के पेपर नहीं होगी, क्योंकि सत्रह तारीख को संडे है और संडे है तो अठारह तारीख को पेपर होगी आपकी, सत्रह को नौ करके, और अठारह को जो पेपर होगी वो आपका और हमारा सबसे प्रिय सब्जेक्ट गणित की होगी भाई साहब। और गणित में हंड्रेड हंड्रेड दिलाने का सर आपसे वादा करते हैं और हंड्रेड परसेंट से सफल होगा। और ये पेपर जो होगी वो साढ़े नौ बजे से होगी और ये भी बारह बजकर पंद्रह मिनट पर समाप्त कर लिया जाएगा। उसके बाद से सर ये बारह पंद्रह नहीं होगा, बिहार बोर्ड गलत कर दिया भाई साहब यहाँ पे, ये बारह पंद्रह नहीं बारह पैंतालीस होना चाहिए यहाँ पे, क्योंकि जब ये पैंतालीस पर समाप्त किया जा रहा है तो हिंदी के पेपर पैंतालीस पर समाप्त होगी और ये पंद्रह पर थोड़ी ना समाप्त हो सकती है यार, मिस टाइप हो गया है बिहार बोर्ड के द्वारा। देखो ये गलती है सर, इस गलती को ध्यान दोगे। यहाँ पे देखो उसके बाद से सर दो बजे से पेपर स्टार्ट होगी आपकी अंग्रेजी की और यह पांच बजकर पंद्रह मिनट पर समाप्त कर लिया जाएगा। ध्यान से देखेंगे किस दिन भाई साहब, अठारह तारीख को। उसके बाद से मैं बात करता हूं सर उन्नीस तारीख की पेपर होगी मंगलवार के दिन, जिस दिन आपकी पेपर होगी सर संस्कृत की, जो कि पेपर होगी साढ़े नौ बजे से लेकर के बारह बजकर पैंतालीस मिनट पर। देखो ये भी बारह पैंतालीस है और यहाँ पे बारह पैंतालीस, यहाँ पे बारह पंद्रह दे दिया गया है, तो ऐसा कंफ्यूज ना हो आप कहोगे सर जी ध्यान से बताइए कि हिंदी का पेपर आसान होता है और संस्कृत आसान होता है तो बारह बजकर पैंतालीस मिनट पर समाप्त किया जाए, गणित कठिन होता है उसमें हम लोग को ज्यादा टाइम चाहिए, तो ऐसा क्यों कि इसमें बारह पंद्रह पर समाप्त कर लिया जाएगा, तो ये मिस टाइप हो गया भाई साहब, इसको पैंतालीस कर लेना, ये भी पैंतालीस पे ही खत्म होगी, ठीक है। आप, आप टीचर से भी बोल दीजिएगा कि यहाँ पे मिस टाइप हो गया जब आप स्कूल में जाइएगा। ओके, मैं क्वेश्चन पेपर के लिए सब कुछ बताने वाला हूं। उसके बाद आपका प्यारा सा सब्जेक्ट जो आपका गणित, ये आपका साइंस है, वो साइंस का परीक्षा होगी सर दो बजे से लेकर के चार बजकर के पैंतालीस मिनट पे। इस प्रकार से आपकी जो पेपर होंगे बस समाप्त कर लिया जाएगा सिर्फ सिर्फ तीन दिन के अंदर अंदर, यानी कि एक बीच एक तो आपका संडे है, वैसे तो चार दिन हो जाती है लेकिन तीन दिन के अंदर में समाप्त कर लिया जाएगा, ठीक है। और जो एक्स्ट्रा में बच्चे लिए होंगे उनका एग्जाम आपको बीस तारीख को ले लिया जाएगा। जैसे कुछ एक्स्ट्रा में बच्चे ले लेते हैं, जैसे कि उच्च गणित ले लेते हैं, वाणिज्य ले लेते हैं, अर्थशास्त्र वगैरह ले लेते हैं बच्चे, अगर आप नहीं लिए तो कोई बात नहीं है, तो ये उन बच्चों के लिए डन। अब साथियों सबसे बड़ी सवाल है कि मंटू सर आप तो जल्दी से बता दीजिए ना कि क्वेश्चन पेपर कब मिलेगा। तो आप सभी जानते हो कि मंथली एग्जाम से लेकर के सबसे पहले अपडेट आपको हम देते हैं, और इस बीच इस बार जो है हम बिहार के सबसे बड़ी टीम के साथ आपको एक साथ आएंगे लाइव भाई साहब, बहुत मजा आएंगी। ये आपकी सोलह तारीख से एग्जाम है ना, तो पंद्रह तारीख को मैं आज ही बता देता हूं छह बजे आपकी क्लास आ जाएंगी हिंदी की, उसके बाद से आपकी आठ बजे क्लास आ जाएगी सोशल साइंस की। हो गया कंफर्म। तो साथियों आपकी क्वेश्चन पेपर का मैं सोल्यूशन लेकर के आ जाऊंगा पंद्रह तारीख को ही, सोलह को जाकर के दोनों पेपर देके चले आना, फिर आपको सत्रह को आएंगे, फिर अठारह को पेपर देके चलाना, अठारह को भी क्लास करवा देंगे, फिर उन्नीस की आपकी पेपर होंगी तो आपको अठारह को क्लास करवा देंगे, यानी कि एक दिन पहले आपकी क्लास करवा देंगे, लेकिन शाम में। याद रहे साथियों कब, इसी चैनल पे, याद रहे भूल मत जाना। DLS Education को अब दिल में बैठा लो, हर जगह स्टेटस हर जगह लगा लो कि मंटू सर एक बार फिर से दो हज़ार पच्चीस के बच्चों के लिए खड़े हो चुके हैं, घर घर पहुंचेंगे साथियों, आपके बीच रहेंगे, क्योंकि बहुत बड़ा कुछ करने वाले हैं, सिर्फ आप सभी की यह प्यार देख करके, क्योंकि यह प्यार परिवार जो पूरे वन मिलियन का होने जा रही है, पूरे दस लाख का परिवार होने जा रही है। तो जल्दी से सब्सक्राइब करके पूरे दस लाख का परिवार बनाइए जल्दी से साथियों, और बड़ा कुछ करने वाले हैं साथियों। पूरे शिक्षकों के साथ पूरी टीम लगा दी है आप सभी के लिए कि बेहतर होगा, मेरे ही बच्चे बेहतर करेंगे, इस बार सर धमाल मचेगा। ओके साथियों, लव you. मैं उम्मीद करता हूं कि आप इसे शेयर कर दिए होंगे, चैनल को सब्सक्राइब कर दिए होंगे और मेरा इंतजार कर रहे होंगे साथियों। पंद्रह तारीख के दिन जो सोलह तारीख के पेपर होने वाली है उसके लिए मैं लेकर आने वाले सबसे खास शानदार क्वेश्चन जो सीधे यूं ही जाओगे और एग्जाम में छाप के चले आओगे। साथियों तैयार रहना, शाम छह बजे से क्लास चलेगी आपकी हिंदी की और आपकी सामाजिक ज्ञान की क्लास चलेगी रात्रि आठ बजे पंद्रह तारीख को, सोलह को पेपर आप देकर के चले आओगे, मजा आएगा भाई साहब। चलिए तो मिलते हैं भाई साहब, विदा लेते हैं इस क्लास से और सीधे आपके पहुंचेंगे आपके एग्जाम की तैयारी के लिए।